Hi guys, welcome to my channel Commerce Adhyayan. Last video में हमने meaning, concept of management, features of management, objective and importance of management के बारे में डिस्कस किया था। आज हम देखेंगे फंक्शन ऑफ management, मतलब management काम क्या करता है, management के क्या-क्या काम होते हैं। जिन लोगों ने लास्ट वीडियोस को नहीं देखा है उनसे रिक्वेस्ट है वो लास्ट वीडियो को देखें, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर किया है, आप वहां जाके लास्ट वीडियोस को देख सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक फंक्शन ऑफ management, कि management के क्या-क्या फंक्शंस होते हैं। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि management क्या होता है, एक प्रोसेस होता है, ठीक, प्रोसेस होता है। और प्रोसेस का मतलब होता है सीरीज ऑफ स्टेप्स, मतलब किसी भी काम को स्टेप बाय स्टेप करना। तो management क्या होता है, management में जो भी गोल्स होते हैं, गोल्स को अचीव करने के लिए जो भी वर्क किया जाता है वो कैसे किया जाता है, स्टेप बाय स्टेप किया जाता है। और जो ये स्टेप्स होते हैं वही क्या कहलाते हैं, फंक्शंस ऑफ management कहलाते हैं। तो आइए देखते हैं functions of management. Mainly management के फाइव फंक्शंस होते हैं, जो क्या होते हैं, planning, organising, staffing, directing and controlling, ठीक। और इन फाइव फंक्शंस मिलके क्या करते हैं, किसी भी काम को स्टेप बाय स्टेप करते हैं, ठीक। सबसे पहला होता है हमारा प्लानिंग। प्लानिंग में क्या काम करना है, कैसे काम करना है, कब कैसे कब काम करना है और किससे काम करना है या किससे के द्वारा काम किया जाएगा, वो सारा काम किसमें अपन डिसाइड करते हैं, प्लानिंग में डिसाइड करते हैं। प्लानिंग के बाद होता है ऑर्गेनाइजिंग। ऑर्गेनाइजिंग में ऑर्गेनाइजिंग मतलब होता है संगठन या समूह, जिसमें क्या किया जाता है, जो भी रिसोर्सेज होते हैं वो रिसोर्सेज हमको कहाँ से मिलेंगे, resources, collection of resources, required resources and जो भी ड्यूटीज़ एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी होंगी स्टाफ की, वो सारी चीज़ें ऑर्गेनाइजेशन में डिसाइड की जाती हैं। ऑर्गेनाइजेशन के बाद होता है अपना स्टाफिंग। स्टाफिंग मतलब कि स्टाफ को रखना या किसी भी पर्सन को, अ, पर्सन को जॉब देना, वो होता है अपना स्टाफिंग। स्टाफिंग के बाद होता है डायरेक्टिंग। डायरेक्टिंग मतलब जो भी हम स्टाफ को रखे हैं, जो भी वर्कर्स को रखे हैं, वो सही काम को कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, तो उनको उस गोल को अचीव करने के लिए डायरेक्शन देना, वो किस में आता है, डायरेक्टिंग में आता है। फिर होता है कंट्रोल। कंट्रोल मतलब होता है कि जो भी काम हम लोगों ने, जो भी गोल्स डिसाइड किया था, जो भी स्टैंडर्ड वर्क हमने डिसाइड किया था, वो उसका जो भी काम हो रहा है उस स्टैंडर्ड वर्क के अकॉर्डिंग हो रहा है या नहीं हो रहा है, वो हम कंट्रोल में देखते हैं, ठीक। जैसे ही कंट्रोल का काम खत्म होता है, वापस से प्लानिंग का काम क्या हो जाता है, स्टार्ट हो जाता है। तो ये जो भी फंक्शंस होते हैं वो क्या करते हैं, एक साइकिल के रूप में काम करते रहते हैं, जो एक के बाद एक के बाद एक उनका क्या होते रहता है, काम होते रहता है। सबसे पहले हम देखते हैं प्लानिंग।
प्लानिंग में क्या किया जाता है? जो भी काम हमको करना है उसको एडवांस में ही हम क्या कर देते हैं, एक डिसाइड कर लेते हैं कि हमको क्या काम करना है, क्या काम नहीं करना है। तो planning is the first and foremost function of management. I think planning के बारे में सब जानते होंगे। प्लानिंग को एक एग्जाम्पल के थ्रू अपन समझते हैं, जैसे कि अगर हमको शॉपिंग करने जाना है, कपड़े खरीदने जाना है, तो कपड़ा खरीदना हमारा क्या हो गया, गोल हो गया, ठीक। अब उस गोल को अचीव करने के लिए हम क्या करेंगे, आ, सोचेंगे कि हम कब कब हमको कपड़ा लेने जाना है, तो कब कपड़े लेने जाना है, कहाँ से कपड़े लेना है, वो कपड़े को हमको कौन लेके देगा, ये सारी चीज़ें हम क्या कर रहे हैं, पहले से ही डिसाइड कर रहे हैं। तो ये पहले से कपड़े लेने का बारे में हम लोगों ने जो भी डिसाइड किया है वो क्या है, वो एक तरह से प्लानिंग ही, ही है। सेम वैसे ही बिजनेसमैन भी क्या करते हैं, अपने गोल को अचीव करने के लिए पहले से ही एक प्लान रेडी कर लेते हैं कि हम उस गोल को कैसे अचीव करेंगे, मतलब हमारा गोल क्या होगा, उस गोल को कौन करेगा, कब करेगा, कैसे करेगा, ये सारी चीज़ें हाँ, पहले से ही डिसाइड हो जाती है। तो जब प्लानिंग में अगर देखा जाए तो setting goals in advance and developing a way of achieving them effectively and efficiently, मतलब प्लानिंग में अपन क्या करते हैं, गोल्स को पहले से ही एडवांस में ही सेट कर लेते हैं और उस गोल को अचीव करने के लिए काम करते हैं, वो भी इफिशिएंटली एंड इफेक्टिवली। तो जो प्लानिंग होती है, प्लानिंग में हम पहले से ही क्या-क्या चीज़ें डिसाइड कर लिए, what to do मतलब हमको क्या करना है, how to do मतलब हम कैसे करेंगे, when to do मतलब हमको कब करना है, and who is going to do it मतलब कि हम लोगों ने जो भी गोल्स को डिसाइड किया है उसको कौन करेगा। तो ये सारी चीज़ें किसमें डिसाइड हो गई, हमारी प्लानिंग में डिसाइड हो गई। फिर नेक्स्ट है हमारा ऑर्गेनाइजिंग। ऑर्गेनाइजिंग मतलब होता है कि एक संगठन या समूह जिसमें अपन क्या करते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं, एक संगठन बनाते हैं जिसमें मैन पावर और मटेरियल दोनों मिलकर गोल्स को अचीव करने के लिए कैसे वर्क करते हैं या वर्क कैसे होगा, वो ऑर्गेनाइजिंग में डिसाइड होता है। ऑर्गेनाइजेशन ये भी डिटरमाइन करता है कि कौन-कौन सी एक्टिविटीज़ होंगी और उन एक्टिविटीज़ को करने के लिए जो भी रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ेगी वो कौन-कौन से रिसोर्सेज होंगे। मतलब कि organising determines what activities and resources are required, कि हमको कौन-कौन सी एक्टिविटी होंगी, कौन-कौन से रिक्वायरमेंट, कौन-कौन से रिसोर्सेज के रिक्वायरमेंट होंगे, कौन-कौन से डिपार्टमेंट्स होंगे, कितने डिपार्टमेंट्स होंगे, उन डिपार्टमेंट्स में कौन-कौन लोग होंगे, ये सारी चीज़ें कौन डिसाइड करता है, ऑर्गेनाइजेशन डिसाइड करता है। How many departments are needed मतलब कि कौन कितने डिपार्टमेंट्स की हमको ज़रूरत है। How to assign authorities and responsibility, जो भी डिपार्टमेंट्स हैं उन डिपार्टमेंट्स के हेड्स होंगे, उन हेड्स को कैसी अथॉरिटी दी जाएगी, कौन कौन सी अथॉरिटी दी जाएगी, उनकी क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी, ये सारी चीज़ें का डिस्कशन किस में होता है, हमारा ऑर्गेनाइजेशन में होता है। नेक्स्ट है हमारा स्टाफिंग। जब हमने ये डिसाइड कर लिया कि कितने डिपार्टमेंट्स होंगे, कौन कौन से डिपार्टमेंट्स की हमको ज़रूरत पड़ेगी, तो उन डिपार्टमेंट्स में काम करने वाले को अब अपन क्या करते हैं, स्टाफिंग करते हैं, मतलब कि स्टाफ को रखते हैं, अपॉइंट करते हैं कि उन डिपार्टमेंट में कौन-कौन से लोग क्या करेंगे, वर्क करेंगे। तो the third important function of the management is staffing, because without adequate staff there can be no organization and without organization there can be no management. जब तक के स्टाफ नहीं होंगे तब तक ऑर्गेनाइजेशन नहीं होगा, और जब तक ऑर्गेनाइजेशन नहीं होगा तब तक management को इमेजिन करना भी पॉसिबल नहीं है। तो स्टाफिंग का मतलब होता है finding the right person for the right job, मतलब कि एक सही पर्सन को सही जॉब देना, वो क्या कहलाता है, स्टाफिंग कहलाता है। Under staffing recruitment, selection, placement, training जैसी एक्टिविटीज़ को भी क्या किया जाता है, इन्वॉल्व किया जाता है। स्टाफिंग में हम लोगों को प्रमोट भी करते हैं, जैसे एम्प्लॉयज़ को अगर हम लोगों ने रख लिया, ठीक, उनको रख लिया, उनको सिलेक्ट किया, उनको अपन ने ट्रेनिंग दी, ट्रेनिंग के साथ में उनको हम क्या करेंगे, धीरे धीरे मोटिवेट करने के लिए प्रमोशन भी देंगे, क्योंकि जो वर्कर्स होते हैं वो क्या करते हैं, काम को करते करते उनको सुस्ती आ जाती है, काम के प्रति उनको निराशा होने लगती है धीरे धीरे, तो उनको मोटिवेट करने के लिए क्या किया जाता है, प्रमोशन दिया जाता है, ताकि वो उनका जो इंटरेस्ट है काम के प्रति वो क्या हो, कंटिन्यू बना रहे। ट्रांसफ़र ऑफ एम्प्लॉयज़ भी इसके अंदर में आता है, स्टाफिंग के अंदर में। जैसे कि हम जानते हैं कि बिजनेस के बहुत सारे ब्रांचेज होते हैं, तो जनरली क्या होते हैं, जो भी मैनेजर्स वगैरह होते हैं वो एम्प्लॉयज़ का ट्रांसफ़र एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच में करते रहते हैं। तो स्टाफिंग में के अंदर में हम ये सारी एक्टिविटीज़ को क्या करते हैं, इन्वॉल्व करते हैं। नेक्स्ट है हमारा डायरेक्टिंग। डायरेक्टिंग का जो काम होता है वो लोअर लेवल management का होता है। जो लोअर लेवल management होता है वो डायरेक्टिंग का काम करता है। डायरेक्टिंग मतलब होता है सही दिशा देना। डायरेक्टिंग में मैनेज मैनेजर या डिपार्टमेंट हेड ये सुपरवाइज करता है कि ऑर्गेनाइजेशन के जो गोल है, गोल्स थे उनको अचीव करने के लिए जो वर्क हो रहा है वो इफ़िशिएंटली एंड इफ़ेक्टिवली हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं हो रहा है, ये सारा काम कौन करता है, लोअर लेवल management करता है। मतलब कि जो भी सुपरवाइज़र होता है वो सारे जगह में पूरे बिजनेस में घूम के देखता है कि जो भी काम हो रहे हैं, जो मेंबर्स के थ्रू जो भी काम हो रहे हैं वो इफेक्टिवली और इफ़िशिएंटली हो रहे हैं या नहीं हो रहा है, और अगर नहीं हो रहे हैं तो उसका क्या कारण है। तो वो वर्कर से बात करता है, उनकी प्रॉब्लम्स को जानता है, उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। मतलब कि वो कम्युनिकेशन और issuing of orders and instruction of to subordinates, जितने भी उसके सबऑर्डिनेट्स होते हैं उनसे वो कम्युनिकेट करता है और उनको इंस्ट्रक्शन देता है, ऑर्डर देता है कि वो सही तरीके से काम को करे। जो डायरेक्टिंग होता है, डायरेक्टिंग में गाइडलाइन दिया जाता है किसी भी काम को सिस्टमेटिकली करने के लिए। तो guiding and leading the subordinates to perform the work systematically.
ठीक। फिर नेक्स्ट जो डायरेक्टिंग होता है, डायरेक्टिंग में जो मैनेजर्स होते, सॉरी सुपरवाइजर्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, अपने सबऑर्डिनेट्स को, वर्क को, मतलब जो भी वो वर्क कर रहे हैं उस वर्क को वो इंटरेस्ट के साथ करे, उनके लिए वो क्या करता है, इंस्पायर भी करता है उनको, मतलब कि उनको धीरे धीरे वो टाइम टाइम पे क्या होता है, इंस्पिरेशन भी देते रहता है ताकि वो क्या करे, काम को अच्छे से करें। अगर डायरेक्टिंग नहीं होगा, सही दिशा नहीं दी जाएगी वर्कर्स को, तो वो अपने गोल्स को अचीव नहीं कर पाएंगे। तो डायरेक्शन में ये सारी एक्टिविटीज़ को इंक्लूड करते हैं कि जो भी लोअर लेवल management होता है, सुपरवाइजर होता है, वो टाइम टाइम पे अपने वर्कर से कनेक्ट का होता है, कम्युनिकेट करता है, उनको गाइड करता है ताकि उनका काम के प्रति जो भी इंटरेस्ट है वो बना रहे। लास्ट हमारा, लास्ट हमारा फंक्शन होता है कंट्रोल। कंट्रोल का जो आ, काम होता है वो लोअर लेवल management करता है। जो सुपरवाइजर्स होते हैं वो जनरली कंट्रोल का काम करते हैं। तो control is any process that guides activity towards some predetermined goal. The purpose of control is to ensure that activity proceed as per plan. मतलब जो कंट्रोल होता है, कंट्रोल एक प्रोसेस अपन बोल सकते हैं जो क्या करता है, प्री डिटरमाइंड जो भी एक्टिविटी थी, मतलब जो भी प्री डिटरमाइंड अपने गोल्स थे उसमें ये गाइड करता है कि वो प्री डिटरमाइंड गोल्स के अकॉर्डिंग हो रहा है या नहीं हो रहा है। मतलब कि जैसे मैंने बताया कि प्लानिंग में ही क्या होता है, बिजनेसमैन क्या करता है, अपने गोल्स को अचीव कर लेता है। तो जो सुपरवाइज़र होता है वो कंट्रोलिंग करने के टाइम में ये देखता है कि जो भी गोल्स थे, प्री डिटरमाइंड गोल्स थे, उसको अचीव करने के लिए जो भी वर्क हो रहा है वो सही तरीके से हो या रहा है या नहीं हो रहा है। तो वो क्या करता है, जो भी वर्क हो रहा है उसको मेज़र करता है, ठीक, मेज़र करता है और जो स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस था, स्टैंडर्ड वर्क था, उस वर्क से क्या करता है, उसको कंपेयर करता है। मतलब कि पहले से ही उसने क्या किया, गोल को, गोल को अचीव करने के लिए स्टैंडर्ड वर्क को क्या कर दिया था उसने, मतलब एक वर्क का स्टैंडर्ड सेट कर दिया था। अब वो क्या कर रहा है, कंट्रोल में जो एक्चुअल परफॉर्मेंस हो रही है वर्कर्स के थ्रू उसको मेज़र कर रहा है और उसको मेज़र के बाद क्या कर रहा है, उसको कंपेयर कर रहा है कि जैसा मैंने सोचा था, जैसा कि टॉप लेवल management में ने सोचा था कि वैसा वर्क करना है, वैसे ही वर्क हो रहा है या नहीं हो रहा है। Taking corrective action to ensure attainment of objective. और कंट्रोल में जो भी अगर काम अच्छे से नहीं हो रहा है तो उस काम को अच्छे से करवाने के लिए सही क्या किया जाता है, एक्शन लिया जाता है या सही डिसीजन लिया जाता है, ताकि जो भी अपने प्री डिटरमाइंड गोल्स थे उस तक हम सही तरीके से पहुंच सके। लास्ट में हम एक नज़र देखते हैं कि ये सारे जो भी फंक्शंस होते हैं उन फंक्शन को कौन-कौन management करता है। तो प्लानिंग और ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजिंग का काम जो होता है वो टॉप लेवल management के थ्रू होता है।
स्टाफिंग और कोऑर्डिनेशन का काम जो होता है वो मिडिल लेवल management में होता है। डायरेक्टिंग और कंट्रोलिंग का काम जो होता है वो लोअर लेवल management में होता है। तो ये थे हमारे फंक्शंस ऑफ management. होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक करिए, जो न्यू व्यूअर्स हैं उसको सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपके जो भी कोई डाउट्स हैं या फिर आप जो भी नेक्स्ट वीडियो में एक्सपेक्ट करते हैं उसको हमारे कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और हमसे कनेक्ट रहिए।